आइडेंटिफाइंग नाउन्स तो बच्चों, आज हम लोग इस वीडियो में नाउन्स के बारे में पढ़ेंगे। नाउन्स क्या होते हैं, पहले इनको समझ लेते हैं हम। नाउन किसको कहते हैं? Noun is the name of any person, place और थिंग। किसी भी पर्सन का नाम, पर्सन मतलब व्यक्ति, प्लेस यानी किसी स्थान का नाम, थिंग यानी कि किसी वस्तु का नाम। किसी भी पर्सन, प्लेस और थिंग के नाम को हम नाउन कहते हैं। इसी हिंदी में इसको समझें, किसी व्यक्ति, वस्तु अथवा स्थान के नाम को हम नाउन कहते हैं। नाउन को हिंदी में हम संज्ञा बोलते हैं, इसको हम नाउन कहते हैं या संज्ञा। उदाहरण के तौर पे आप देखेंगे यहाँ पे लिखा है रिया। रिया एक लड़की का नाम है, मतलब वो किसी पर्सन या किसी व्यक्ति का नाम है, इसलिए ये एक नाउन है। कानपुर ये एक स्थान का नाम है, प्लेस का नाम है, इसीलिए ये भी एक नाउन है। साथ ही साथ थिंग यानी कि पेंसिल, पेंसिल कोई एक वस्तु है, एक चीज़ है, इसलिए हम इसको भी नाउन कहेंगे। जैसे कि अगर हम पेन की बात करें, पेन भी एक वस्तु है, टेबल कहें, टेबल भी एक वस्तु है। तो इस तरह की जितनी भी वस्तुएँ हैं उनको हम, उनके नाम को हम नाउन कहते हैं। एक बार फिर से हम इसको रिवाइज कर लेते हैं। Noun is a name of any person, place और थिंग। नाउन किसी वस्तु, व्यक्ति, किसी व्यक्ति, वस्तु और किसी जगह के नाम को नाउन कहते हैं। चलिए यहाँ पे अब एक्सरसाइज है, इसको हम लोग सॉल्व करने की सॉल्व करते हैं। सबसे पहले देखिए इसमें अलग-अलग चीज़ों, वस्तु, व्यक्ति और थिंग्स के नाम लिखे हैं, प्लेसेस के नाम लिखे हुए हैं। इसको हमें सेलेक्ट करना है कि कौन सा नाम किसी पर्सन का है, प्लेस का है या थिंग का है। जैसे सबसे पहले देखिए यहाँ पे बैग लिखा हुआ है, bag, B A G bag. Bag मतलब आप इसको कैटेगराइज करिए, क्या बैग एक पर्सन का नाम है, प्लेस का नाम है या थिंग का नाम है। तो इसी को कैटेगरी नीचे बनानी है और उस कैटेगरी के टेबल में हमको ये सारे नाम फिल करने हैं। पहले हम लोग नाम समझ लेते हैं। सबसे पहले लिखा है बैग। बैग मतलब जो हम लोग बैग लेके जाते हैं, झोला जिसको कह सकते हैं। दूसरा लिखा है यहाँ पे Lucknow, next Kanpur, Shabana, table, spoon. Table मतलब होता है मेज, स्पून, स्पून मतलब चम्मच जिससे हम लोग खाना खाते हैं। Varanasi, Sujata, Kamal, Prayagraj, pen, Agra, book, book मतलब किताब, दिल्ली, दीपक, नूरी, फैन, फैन मतलब पंखा, अजय। ये इतनी नाम हमको दिए हुए हैं। अब नीचे जो टेबल बनी है उस टेबल में हमें ये सारे नाम अलग-अलग करके लिखने हैं।
जैसे उदाहरण के तौर पे हम बताएँ आपको, यहाँ पर्सन लिखा है, यहाँ प्लेस और इधर थिंग लिखा हुआ है। पर्सन में किसका किसका नाम लिखा है, ऊपर जो हम लोग ने देखा भी, पर्सन में शबाना का नाम लिखा है तो यहाँ पे हम लिख देंगे शबाना। और किसका किसका नाम लिखा है, सुजाता का नाम लिखा हुआ है तो यहाँ पे हम लिख देंगे सुजाता। नेक्स्ट कमल का नाम लिखा हुआ है, और किसका नाम लिखा है, दीपक का नाम लिखा है, और लास्ट लिखा हुआ है नूरी का। ये नाम लिखे हुए थे पर्सन के, पर्सन मतलब व्यक्तियों के नाम। नेक्स्ट है प्लेस का नाम, किसी जगह का नाम। सबसे पहले जगह का नाम लिखा हुआ था लखनऊ। नेक्स्ट लिखा हुआ है कानपुर। नेक्स्ट लिखा है वाराणसी। नेक्स्ट आगरा, और लास्ट में लिखा हुआ है दिल्ली। यहाँ पे थिंग्स की बात करते हैं, हम थिंग्स के नाम सेलेक्ट कर लेते हैं। थिंग्स में सबसे पहले नाम लिखा हुआ है बैग, नेक्स्ट लिखा है टेबल, नेक्स्ट उसके बाद लिखा है स्पून, स्पून मतलब चम्मच, उसके बाद लिखा है पेन, और लास्ट में लिखा हुआ था fan, F A N fan. तो इस तरह से हमने देखिए ना कैटेगरी बना ली, ये पर्सन्स के नाम, ये प्लेस के नाम, प्लेस मतलब जगह के नाम, और ये है वस्तुओं के नाम। तो पर्सन किसी व्यक्ति, स्थान और वस्तुओं के नाम को हम नाउन कहते हैं। नेक्स्ट एक्सरसाइज में हम लोग देखते हैं आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। पहला है write three nouns that are the names of places. यहाँ पे हमें तीन नाउन लिखने हैं, ए, बी और सी, जो कि क्या है, नेम्स ऑफ प्लेसेस, मतलब किसी जगह के नाम होने चाहिए। तो सबसे पहले तो हम अपनी जगह का नाम लिखेंगे प्रयागराज, और भी कोई जगह का नाम जैसे कि वाराणसी और कानपुर भी लिख सकते हैं। तो ये सब क्या है, ये सब जगहों के नाम है, प्लेसेस के नाम है। आपको और भी कोई जगह लिखनी है तो आप अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हैं। नेक्स्ट राइट थ्री नाउन्स, तीन नाउन लिखने हैं that are the names of person. यहाँ पे हमें तीन व्यक्तियों के नाम लिखने हैं, तो आप किसी का भी नाम लिख सकते हैं। जैसे हम लिख रहे हैं सबसे पहले Mohan, M O H A N Mohan. दूसरा नाम लिख रहे हैं Amar, A M A R Amar, और तीसरा नाम सीमा, तो हम किसी भी व्यक्ति का नाम लिख सकते हैं, चाहे वो लेडी हो या कोई जेंट्स हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Write three nouns that are the names of things. यहाँ पे हमें तीन नाम लिखने हैं जो किसी वस्तु का नाम हो। आप किसी भी वस्तु का नाम लिख सकते हैं, जो वस्तु आपको बहुत अच्छी लगती है वो भी लिख सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे लिख रहे हैं सबसे पहले पेन, और उसके बाद हम लिख सकते हैं यहाँ पे बैट, और लिख सकते हैं यहाँ पे बॉल। यहाँ पे हम अगर कोई लड़की को डॉल पसंद है तो वो यहाँ डॉल भी लिख सकती है। हम किसी भी वस्तु का नाम लिख सकते हैं यहाँ पे। Next, read the paragraph and write the missing words next to each picture. यहाँ पे हमें पैराग्राफ पढ़ना है। ये पैराग्राफ हमको दिया हुआ है। इस पैराग्राफ में ये पिक्चर दी हुई है। पिक्चर को समझते हुए हमें उस पिक्चर का नाम आगे फिल करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सम चिल्ड्रन टेक अ, किसकी पिक्चर बनी है बेटा यहाँ पे? बस। तो यहाँ पे हम लिखेंगे bus, take a bus, B U S, take a bus to go to school. Other children ride their, क्या चलाते हैं? कुछ बच्चे हैं, सम चिल्ड्रन मतलब कुछ बच्चे बस लेते हैं, बस पकड़ते हैं, कहाँ जाने के लिए? To go to school, school जाने के लिए। अदर चिल्ड्रन, जबकि दूसरे बच्चे जो हैं, राइड there, ये किसकी पिक्चर बनी है यहाँ पे? साइकिल। राइड मतलब चलाते हैं, जबकि कुछ बच्चे क्या चलाते हैं? साइकिल। तो यहाँ लिख देंगे हम ride their cycle. Some boys and girls, कुछ बॉयज और गर्ल्स राइड इन ए, और कुछ और बॉयज और गर्ल्स हैं जो क्या करते हैं, जो किसमें आते हैं, क्या फोटो बनी यहाँ पे? कार। वो अपने कार के साथ आते हैं, C A R car with their, यहाँ पे किसकी फोटो बनी है? मम्मी पापा की। तो हम मम्मी पापा नहीं लिखेंगे, उनको हम लिखते हैं पेरेंट्स। ये लिखेंगे हम with their parents. Some children, some children live nearby, they go walking. जबकि कुछ बच्चे जो हैं जो अगल बगल रहते हैं स्कूल के, वो पैदल ही आते हैं। दे गो वॉकिंग मतलब वॉक करते हुए आ जाते हैं। There are some more nouns in the para, in this paragraph and circle all nouns that you can find. ये जो पैराग्राफ ऊपर लिखा है, इस पैराग्राफ में कुछ नाउन्स भी दिए हैं और आपको इन नाउन्स को सर्कल बनाना है, गोला बनाना है वहाँ पे। तो ये काम आप कर सकते हैं। इन वर्ड्स को आप एनसर्कल करिए, इनको गोला बनाइए इन वर्ड्स पे। और जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ बस है, तो हमने यहाँ पे बस लिखा था। बस क्या है? बस एक नाउन है तो हम इसको सर्कल बना देंगे। इसी के साथ स्कूल क्या है? स्कूल भी एक नाउन है, इसको भी सर्कल बना देंगे हम। यहाँ पे हमने साइकिल लिखा था। साइकिल क्या है? ये भी एक नाउन है, इसको सर्कल बना दिया। तो ये जितने भी वर्ड्स आपको ऐसे दिख रहे हैं, जो नाउन है, जो किसी जगह, किसी नेम ऑफ़ ए पर्सन, किसी व्यक्ति का नाम है, किसी वस्तु का नाम है या किसी स्थान का नाम है, आप उसको सर्कल कर दीजिए। और साथ ही साथ आप इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं नाउन वर्ड्स की। नेक्स्ट वीडियो हम फिर कंटिन्यू करेंगे। टिल then बच्चों, बाय बाय।